सो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the 4 Marks Series, जिसका प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके एक एक वीडियो को बच्चा फॉलो कीजिए। तो यार जो हम लोग कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखने वाले हैं, इस पे आपको पहले भी 2021 में तो सवाल देखा गया और पहले भी सवाल इस पे आ चुका है, राइट। इसके बारे में आप सभी को पता होगा कि अगर आपके पास एक लॉन्ग वायर होता है तो आर दूरी पे मैग्नेटिक फील्ड आपको होता है mu naught I by two pi R, जिसे हम Ampere's Law के द्वारा भी निकाल सकते हैं। अब इसी कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करके हमें जानना पड़ता है कि अगर आपके पास इस प्रकार से एक हॉलो सिलेंडर है और इसके सिर्फ सरकमफ्रेंस पे आपको करंट फ्लो कर रहा है, या फिर आपके पास एक सॉलिड सिलेंडर है एंड थ्रू आउट आपको यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है, जहां पे हमें करंट डेंसिटी दी रहती है that is current upon pi R square. यहाँ पे करंट आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो इनके वजह से जो आपका फील्ड होता है उसके लिए आप चाहो तो सिर्फ इस एक शॉर्टकट फॉर्मूले को याद कर सकते हो। ये आपको बेसिकली Ampere's Law से ही आता है, जिसे आप याद कर सकते हो mu naught current inside upon two pi R. R आपका वो दूरी है जहां पे आपसे फील्ड पूछने वाला है। चलिए इसे थोड़ा सा और डिटेल में एक बार समझ लेते हैं। सबसे पहला केस आपका बनता है यहाँ पे हॉलो सिलेंडर। आपके पास हॉलो सिलेंडर है, सपोज कीजिए ये एक ऑब्जर्वर है, तो उस ऑब्जर्वर को इस समय खाली एक सर्कल दिखाई देने वाला है और करंट उसकी तरफ आ रहा होगा, यानी कि इस वाले डायग्राम में हम कह सकते हैं कि करंट आपको आउट ऑफ द प्लेन है। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट रीजन है, एक आपका इस सिलेंडर के अंदर और एक आपका सिलेंडर के बाहर। अगर हम सिलेंडर के अंदर की बात करें तो बच्चा सिलेंडर के अंदर अगर हमने यहाँ पे एक रीजन are लिया है तो यहाँ के इस डॉटेड लाइन के अंदर कोई करंट है ही नहीं। इसका मतलब आपका आई इनसाइड जीरो हो जाएगा। इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड आपको अंदर में जीरो होगा हमेशा। इसके ऊपर आपको कॉन्सेप्चुअल सवाल भी पूछा जा सकता है। दूसरा लोकेशन अपना हो सकता है अगर हमारा स्मॉल आर कैपिटल आर से ज्यादा है, हम सिलेंडर के बाहर या उसके सरफेस पे अगर है, तो इन that case आप देख सकते हैं कि इस बड़े डॉटेड लाइन के अंदर जो टोटल करंट होगा वो आपको कैपिटल I होने वाला है। तो यहां पे चुपचाप से हो जाएगा mu naught I by two pi R. Small R वो दूरी होगी जहां पे हमसे फील्ड पूछा जा रहा है। इसका सिंपल सा अगर हम ग्राफ देखें तो आपका अंदर में फील्ड जीरो है और बाहर में आपका फील्ड जो है वो inversely proportional to small R है। जहां तक फील्ड, अ, फील्ड के डायरेक्शन की बात है तो वो बच्चा आप राइट हैंड थंब रूल से निकाल सकते हैं। कहने का मतलब है कि यहां पे अगर आपका करंट बाहर की तरफ आ रहा है तो आपने थंब को बाहर की तरफ पॉइंट किया, आपका जो कर्लिंग फिंगर है वो आपको फील्ड की डायरेक्शन बताएगा। ये आपका नेक्स्ट होता है सॉलिड सिलेंडर, जहां पे आपका करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। इस समय अगर ये रहा आपका ऑब्जर्वर तो उसे यहां पे एक क्रॉस सेक्शन दिखाई देने वाला है। अगेन यहां पे इंटरेस्टिंग होने आपके लिए क्या होगा, अगर हम अंदर में किसी आर डिस्टेंस पे बात करें तो अब हमें इस डॉटेड लाइन के अंदर टोटल करंट पता करना है। That is nothing but your current density multiplied by अंदर वाले का cross section area which is your pi R square, small R square.
ठीक, तो हमारे पास ये वाला फॉर्मूला है, हमने करंट इनसाइड की वैल्यू यहाँ पे प्लग इन करी और ये मेरा फॉर्मूला बन के आ जाता है mu naught J small r upon two. अगर आपको कैपिटल जे के टर्म्स में आंसर नहीं चाहिए, आपको कैपिटल आई के टर्म्स में चाहिए, तो इस जे की वैल्यू को यहाँ पे आप डालिए, ये वाला फॉर्मूला भी आप जरूर से याद कर सकते हैं। एंड जहां तक बात आपका इस सिलेंडर के बाहरी पॉइंट की है, तो वहां पे तो बच्चा अगेन आपका इस बड़े वाले डॉटेड लाइन के अंदर टोटल करंट जो होगा वो कैपिटल आई होने वाला है, यानी कि फिर से आपका formula mu naught I by two pi R होने वाला है। यहाँ पे जो ग्राफ होगा वेरी इंटरेस्टिंग है, ये आपका ग्रेविटी वाले ग्राफ जैसा ही दिखता है कि अंदर में आपका जो ये, अ, फील्ड है that is directly proportional to small r और बाहर में इनवर्स आपका रिलेशन है। डायरेक्शन अगेन आप कर्ल रूल से निकाल सकते हैं। अब इसी के ऊपर आपके सामने यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन आपको 2021 में भी देखा गया था। हमसे यहाँ पे सवाल में क्या पूछ रहा है, ये आपका क्रॉस सेक्शन डायग्राम है, राइट। यहाँ पे अंदर में आपका एक सॉलिड सिलेंडर है, बाहर में आपका एक हॉलो सिलेंडर जैसा कुछ वायर है। अंदर में आपका करंट जो है वो आई वन है, that is your 2 ampere uniformly across the area, और बाहर वाले में जो आपका ये, अ, सरकमफ्रेंस है इसमें आपका जो करंट है वो 1 एम्पियर है। दोनों में ही जो आपका करंट है वो आउट ऑफ द प्लेन आ रहा है। हमें यहाँ पे Dimensions दे रखा है, यानी कि अंदर वाले का रेडियस हमें स्मॉल ए दे रखा है। ये एक पॉइंट जो है वो आपको ए पॉइंट आर वन दूरी पे है और बी पॉइंट आर टू दूरी पे है। हमसे यहाँ पे रेशियो पूछता है net field at point A due to both the wires upon net field at point B due to both the wires. इसका आंसर आप निकालिए और इसको कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर से बताइएगा। चैनल पे अगर नए हैं और अगर आप जेईई एस्पिरेंट हैं तो बिना सब्सक्राइब किए बिल्कुल मत जाइएगा। Take care, wish you best of luck.